नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार RAJASTHAN CLASSES पर। एग्जाम के लिए एकमात्र ऐसा चैनल जहां आपको क्रम वाइज से पाठ्यक्रम पढ़ाया जा रहा है, जो कि आपके समक्ष है। आप है RAJASTHAN CLASSES पर और बिल्कुल जो है मेरे दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से। भारत की संस्कृति का मॉडल पेपर आप आज आप पढ़ने जा रहे हैं, जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत बहुत महत्वपूर्ण होगा। तो आइएगा दोस्तों आज की क्लास को बेहतरीन करते हैं और उम्मीद ऐसी करूंगा कि आप इस क्लास को लास्ट तक देखेंगे। भारतीय संस्कृति, देखिए दोस्तों अपन टॉपिक वाइज पढ़ ही रहे हैं, वैसे हर टॉपिक को ले रहे हैं अलग अलग, ठीक है। तो भारतीय संस्कृति के कुछ क्वेश्चन है जो कि आपकी स्क्रीन पे मैं देने वाला हूं और देखिए दोस्तों आ जाइएगा। और अपन जो है इससे पहले काफ़ी क्वेश्चन पढ़े हैं, लेकिन ये क्वेश्चन जो है अपन और पढ़ेंगे एक बार। और लेकिन यहाँ पर जो आज के क्वेश्चन होने वाले आपके लिए न्यू क्वेश्चन होने वाले, ठीक है ना, क्या होने वाले हैं, न्यू क्वेश्चन होने वाले। ये रहे आज का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है मेरे दोस्तों, ये है कि पंचमहल कहाँ स्थित है। पहला प्रश्न ये आपकी स्क्रीन पे, पंचमहल जो है ना ये कहाँ पर स्थित है, इसका आंसर आपको देना है, जल्दी से दे दीजिएगा, फिर अपन जो है आज की क्लास को <clears throat> अच्छे से कंप्लीट करते हैं। देखिए पंचमहल कहाँ पर स्थित है, आगरा में है या अलीगढ़ में या फिर फतेहपुर सीकरी में या फिर बरेली में है। तो पंचमहल की मेरे दोस्तों बात की जाए तो आपका राइट आंसर सभी का हो जाएगा। बोले सर इसका निर्माण अकबर के द्वारा करवाया गया था। किसके द्वारा? अकबर के द्वारा करवाया गया था। और अकबर ने हवा लेने के लिए इसका निर्माण करवाया था। क्या? अकबर ने हवा लेने के लिए इसका निर्माण कराया था, जिसका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। उन सभी का बेहतरीन है मेरे दोस्तों। आगे बढ़े, सी ऑप्शन के साथ जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है कि टावर ऑफ साइलेंस भारत में किस धर्म से संबंधित है? टावर ऑफ साइलेंस जो है ना भारत के कौन से धर्म से संबंधित है, ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा तो आप गलत नहीं करेंगे। सिख धर्म से संबंधित नहीं है मेरे दोस्तों, यहूदी धर्म से संबंधित नहीं है, ईसाई से भी संबंधित नहीं है, मतलब कि पारसी धर्म से संबंधित है। और क्या है टावर ऑफ साइलेंस भारत में जिस धर्म से संबंधित उस धर्म का नाम है पारसी धर्म, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या था, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, अच्छा सा क्वेश्चन था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आ जाइएगा। अगला प्रश्न आता है, भारत में निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में <clears throat> एक पहाड़ एक विशेष धर्म के आठ सौ, एक पहाड़ पर एक विशेष धर्म के 838 मंदिर स्थित है, ये आपको बताना है। भारत में निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में एक पहाड़ पर एक विशेष धर्म के 838 मंदिर है? राजस्थान में तो नहीं सुना साहब, आपने सुना क्या? नहीं सुना। तो मेरे दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पर हाँ, आपको लाइफ लाइन दे दूं तो दोस्तों देखिएगा, मैं कर्नाटक को भी हटा देता हूं, तो इनमें से राइट आंसर दोनों में से क्या हो जाएगा, तो जल्दी से आंसर दे दीजिएगा, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। और गुजरात जिसके साथ जाएगा बिल्कुल जो है बी ऑप्शन के साथ हो जाएगा राइट आंसर मेरे दोस्तों। गुजरात में 838 मंदिर है, ठीक है, बिल्कुल अच्छा सा क्वेश्चन है। और दोस्तों यहाँ पर किसके मंदिर है, जैन धर्म के मंदिर है। किसके? जैन धर्म के मंदिर है। ये क्वेश्चन भी अच्छा है, इसको लॉक कर दीजिएगा। अगला प्रश्न आ जाता है, पंडवानी किस प्रदेश का लोक नृत्य या फिर नाटक है? देखिए पंडवानी नाम से जो है ना ये लोक नृत्य या फिर नाटक है, और ये कहाँ का प्रसिद्ध है? मध्य प्रदेश का, महाराष्ट्र का, छत्तीसगढ़ का या फिर कर्नाटका का। तो यहाँ पे राइट आंसर हर भाई हर बहन का हो जाएगा। बोले सर सी ऑप्शन छत्तीसगढ़ का है। क्या है? पंडवानी किस प्रदेश का लोक नृत्य है? तो दोस्तों छत्तीसगढ़ का लोक नृत्य है पंडवानी, ठीक है ना। आ, मतलब कि इसमें क्या होता है मेरे दोस्तों, पांडववाणी भी कह सकते हैं इसे, इसे पांडववाणी भी कहते हैं <clears throat> और इसे है ना, इसे पांडवों की कथा भी कहते हैं, ठीक है, पांडवों की कथा भी कहते हैं, ठीक है ना। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए। और आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्तों, अगले प्रश्न को देखते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न 105 नंबर, 105 नंबर है कि 1933 ईस्वी में, 1933 ईस्वी में पेरिस में ग्रैंड सैलून के सहयोगी के रूप में निम्नलिखित भारतीय चित्रकारों में से कौन सा चुना गया था? दोस्तों देखिए 1933 में पेरिस में ग्रैंड सैलून के सहयोगी के रूप में निम्नलिखित में से भारतीय चित्रकारों में से कौन सा चुना गया था? थोड़ा सा हट के क्वेश्चन है, बट राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा अमृता शेरगिल। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े, और अमृता शेरगिल जो है ये भारत की चित्रकार है दोस्तों, जो कि 20वीं सदी की एक सर्वश्रेष्ठ चित्रकारों में से एक है। और बिल्कुल दोस्तों आगे बढ़ते हैं। और आज की क्लास दोस्तों मैं आपको दे रहा हूँ, जो कि वैसे अब ठीक है, तबीयत की अगर बात करें तो ज़रूर रात से अब ठीक है, और धीरे धीरे सुधार जो हो रहा है, एकदम तो सुधार होगा नहीं, थोड़ी सी बीच में वापस गड़बड़ा गई थी। देखिए 106 नंबर में क्या है, ढूंढीराज फाल्के फिल्म जगत के किस महापुरुष से संबंधित है? ढूंढीराज फाल्के पुरस्कार जगत के फिल्म जगत के किस महापुरुष से संबंधित है? दादा साहेब फाल्के, देवानंद, गुरुदत्त या फिर पृथ्वीराज कपूर। राइट आंसर बता दीजिएगा। बिल्कुल आसान सा प्रश्न है, ए ऑप्शन के साथ जाएगा, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार हो जाएगा। दादा साहेब फाल्के दोस्तों देखिए ये पुरस्कार इन्हीं के नाम पर जो है दोस्तों बनाया गया है, दिया जाता है। और दादा साहेब फाल्के हिंदी फिल्म के संस्थापक माने जाते हैं, ठीक है। और इनका जो था ना ओरिजिनल नाम तो ढूंढी राज, ढूंढी राज फाल्के इनका जो था वो रियल नाम था, वास्तविक नाम था, ठीक है साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में बनी पहली रंगीन फिल्म कौन सी है दोस्तों, ये आपको बताना।
क्वेश्चन क्या है दोस्तों, आसानी वैसे ज़्यादा कोई टफ नहीं है। भारत में बनी पहली रंगीन फिल्म जो है वो कौन सी है? आलम आरा है, या फिर राजा हरिश्चंद्र है, या फिर किसान कन्या, या फिर किस्मत है। देखिए दोस्तों, भारत में बनी पहली रंगीन फिल्म कौन सी है? आलम आरा, राजा हरिश्चंद्र, किसान कन्या या फिर किस्मत। तो राइट आंसर सी ऑप्शन के साथ जाएगा, किसान कन्या हो जाएगा। क्या हो जाएगा? किसान कन्या हो जाएगा। ठीक है, किसान कन्या दोस्तों ये है ना हसन मंटो, हसन मंटो द्वारा जो है लिखित है <clears throat> और अर्देशिर, अर्देशिर ईरानी द्वारा प्रोड्यूस की गई फिल्म है और उन्नीस सौ सैंतीस में रिलीज हुई बताते हैं। ठीक है, तो ये अच्छा सा क्वेश्चन है, इसको भी आप सभी लॉक। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ आठ और छोरटेन किस धर्म से संबंधित शब्द है? छोरटेन दोस्तों ये किस धर्म से संबंधित शब्द है और राइट आंसर बताना है। और दोस्तों वैसे पूछा जाए तो छोरटेन क्या है? ये छोरटेन जगह है जहाँ पर बौद्ध स्तूप बने हुए हैं। प्यारे दोस्तों क्या है, बौद्ध स्तूप बने हुए हैं, यहाँ पर एक जगह है छोटे नाम से, तो पारसी होगा नहीं और राइट आंसर बिल्कुल बी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, उत्तर पूर्वी भारत और तिब्बत में जो है ना, उत्तर पूर्वी भारत और तिब्बत में जो है छोटेन बौद्ध स्तूपों को ही तो कहा जाता है। एक अच्छा सा क्वेश्चन था, आगे बढ़े और अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न एक सौ नौ नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान जैन धर्म से संबंधित नहीं है, संबंधित है सॉरी, निम्न में से कौन सा स्थान जैन धर्म से संबंधित है, ऐसा प्रश्न आपसे किया जा रहा है। जैन धर्म से संबंधित है, पालीताना है या श्रवण बेलगोला है या फिर बेलगोला है या फिर खंडगिरी या फिर रतनगिरी। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका राइट आंसर का श्रवण बेलगोला तो कर्नाटक में आप सबको पता है, और पालीताना की बात करें दोस्तों ये तो गुजरात में है पालीताना, ठीक है। और खंडगिरी की बात करूँ तो दोस्तों ये उड़ीसा में है। कहाँ पर ये उड़ीसा में है, पता है ना सबको खंडगिरी के बारे में। और रतनगिरी की मेरे दोस्तों बात करें तो आपका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। देखिए निम्न में से कौन सा स्थान जैन धर्म से संबंधित है तो रतनगिरी हो जाएगा। और रतनगिरी जो है ये एम एच में है, मतलब कि महाराष्ट्र में है। आगे बढ़े मेरे दोस्तों, अगला प्रश्न एक सौ दस नंबर है कि भारत के किस राज्य में गुप्त काल के मंदिर अच्छी आकृति में बने बने पाए जाते हैं, मतलब कि अच्छी आकृति में बनाए गए या फिर पाए जाते हैं। भारत के किस राज्य में गुप्त काल के मंदिर अच्छी आकृति में पाए जाते हैं? तो बिहार तो नहीं होगा मेरे दोस्तों, ठीक है, और तमिलनाडु भी नहीं होगा, तो राइट आंसर मध्य प्रदेश के साथ जाएगा, है ना, मध्य प्रदेश ही होगा। मतलब कि एक शानदार प्रश्न है, इसको आप लॉक कर देंगे सी ऑप्शन के साथ, ठीक है। और वैसे आपको पता हो तो गुप्त काल को मेरे दोस्तों, गुप्त काल को भारत के इतिहास का मतलब कि प्राचीन भारत का स्वर्ण युग कहा जाता है। गुप्त काल को क्या कहा जाता है? स्वर्ण युग। और कल मैं आपको एक बड़ी अपने चैनल के लिए ही, आपके लिए ही है जो खुशखबरी देने वाला हूँ, जिसमें अपन एक टॉपिक जो, जो कि दोस्तों अपना रह गया है। <clears throat> उस टॉपिक को अपन जो है ना सीरियल वाइज स्टार्ट करने वाले हैं, क्रम वाइज स्टार्ट करने वाले हैं। जो टॉपिक आपको कल बता दिया जाएगा, ठीक है, अलग अलग तरीके से। इसके मंदिर दोस्तों है ना मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। भारत के किस राज्य में गुप्त काल के मंदिर अच्छी आकृति के, तो मध्य प्रदेश में, ठीक है। चलो अगला प्रश्न है, नेक्स्ट क्वेश्चन है विष्णुपुर। देखिए विष्णुपुर जो टेराकोटा मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है किस प्रदेश में, राज्य भारत के कौन से प्रदेश में है? तो राइट आंसर विष्णुपुर जो टेराकोटा मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है इस प्रदेश में, मतलब कि जिस प्रदेश में है वो प्रदेश का नाम आपको बताना है। और राइट आंसर ये नहीं होगा, राइट आंसर होगा बी ऑप्शन पश्चिमी बंगाल, ठीक है। क्या हो जाएगा? पश्चिम बंगाल हो जाएगा। और पश्चिम बंगाल के भी बांकुरा जिले में मेरे दोस्तों, कहाँ पर है? बांकुरा जिले में है, ठीक है। तो ये एक शानदार सा और अच्छा सा क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों प्रसिद्ध विश्व धरोहर स्थल टेराकोटा आर्मी किस देश में है? प्रसिद्ध विश्व धरोहर स्थल जो है टेराकोटा आर्मी किस जिल सॉरी देश में है? जापान में और भारत में या फिर मंगोलिया में या फिर चीन में? तो राइट आंसर <clears throat> हो जाएगा चीन में। देखिए प्रसिद्ध विश्व धरोहर विश्व धरोहर स्थल टेराकोटा आर्मी किस देश में है? तो दोस्तों सी ऑप्शन, डी ऑप्शन कैसा आ जाएगा, चीन में है, ठीक है। और ये सेनाओं को दोस्तों अगर बात करें ना, मतलब कि ये सम्राट हुए थे यहाँ के क्विन शी हुआंग, वहाँ से सेनाओं को दर्शाते हुए टेरा के टेराकोटा मूर्तियों का मतलब कि संग्रह है मेरे दोस्तों, वहाँ से जो है उस शासक से शुरुआत की गई थी, ठीक है। <clears throat> 113 नंबर, प्रसिद्ध रहस्यपूर्ण त्रिमूर्ति सदाशिव कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध जो रहस्यमयी दोस्तों रहस्यपूर्ण जो है ये त्रिमूर्ति सदाशिव कहाँ स्थित है ये आपको बताना है। तो एलोरा होगा या अजंता होगा या एलिफेंटा होगा या जोगेश्वरी होगा? तो राइट आंसर होगा आपका सी ऑप्शन एलिफेंटा। क्या हो जाएगा? एलिफेंटा। और एलिफेंटा तो सबको पता है कि भाई विश्व धरोहर लिस्ट में शामिल है। और ये कहाँ पर है मेरे दोस्तों, ये कहाँ पर है, कौन कौन बताएंगे, जल्दी बताइएगा ये है कहाँ पर है, ठीक है ना, ज़रूर बताइएगा। प्रसिद्ध रहस्यमयी जो है त्रिमूर्ति सदाशिव मंदिर जो है ये एलिफेंटा में स्थित है। एलिफेंटा कहाँ पर है ये आपको बताना है। भारत ने यूनेस्को कन्वेंशन, देखिए भारत ने यूनेस्को कन्वेंशन 1972 को कब मंजूरी दी? मतलब कि यूनेस्को कन्वेंशन को कब मंजूरी दी? 1972 को कब मंजूरी दी मेरे दोस्तों, ये आपको बताना है। और वैसे 1972 ये है ना, ये उन्नीस यूनेस्को कन्वेंशन 1972 कहलाया जाता है। और इसको मंजूरी भारत ने कब दी कि भारतीय स्थल जो है, भारत के स्थल उसके बाद यहाँ पर जोड़ने लगे। तो दोस्तों राइट आंसर आपका हो जाएगा सी ऑप्शन 1977। क्या हो जाएगा? 1977 हो जाएगा। अच्छा सा क्वेश्चन है, इसको लॉक कर दीजिएगा, सी ऑप्शन के साथ जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है, कुंभ मेला भारत में कैसे लगता है, ये आपको बताना है। कुंभ मेला जो है ना ये भारत में कैसे लगता है? 3 स्थानों पर प्रत्येक 4 वर्ष में लगता है, या 4 स्थानों पर प्रत्येक 3 वर्ष में लगता है, 4 स्थानों पर प्रत्येक 12 वर्ष में लगता है, और प्रत्येक 4 वर्ष में 4 स्थानों पर लगता है। तो प्यारे दोस्तों यहाँ पे मैं आपको हर एक चीज़ क्लियर करवा लूँ। <clears throat> देखिए कई बार वैसे बता भी चुका हूँ, बारह वर्ष में ये जो है एक बार लगता है। कितनी जगह? चार जगह पर लगता है। अब ये चार जगह कौन कौन सी मेरे दोस्तों, ये हमें पता करना बहुत ज़रूरी, मतलब कि सी ऑप्शन तो हो ही जाएगा राइट आंसर, ठीक है। पहला तो है मेरे दोस्तों प्रयाग, ठीक है, जो कि इलाहाबाद को इलाहाबाद कह सकते हैं आप, उत्तर प्रदेश में मेरे दोस्तों प्रयाग, ठीक है। और दूसरा जो आपका है ना, दूसरा है उज्जैन, और उज्जैन की बात करें तो ये मेरे दोस्तों एमपी हो जाएगा, ठीक है। और तीसरे की बात करें मेरे दोस्तों जो नासिक है, ठीक है, और नासिक जो है मेरे दोस्तों ये नासिक जो है ये एमएच मतलब कि महाराष्ट्र में। और चतुर्थ की बात करें हरिद्वार, हरिद्वार में भरता है, और दोस्तों हरिद्वार उत्तराखंड में। तो ये चारों जगह पे मेरे दोस्तों प्रयाग, नासिक, उज्जैन और हरिद्वार, इन चारों जगह पे जो मेले भरते हैं। देखिए दोस्तों जो है ना ये प्रयाग, प्रयाग वाला तो मेरे दोस्तों ये गंगा, यमुना और सरस्वती के संगम पर भरता है। उज्जैन जो है ये शिप्रा नदी के किनारे भरता है। और जो नासिक है ये जो अपना नासिक क्या कहे उसको, गोदावरी नदी के किनारे भरता है। और हरिद्वार की बात करें ये तो गंगा नदी के किनारे भरता है। तो ये अच्छी जानकारी थी, लॉक कर दीजिएगा। पाँच छः क्वेश्चन यहाँ पर ऐड मतलब कि आपके क्लियर हो चुके हैं ना। चलो बता दीजिएगा 116 नंबर का राइट आंसर। हेमिस गोम्पा किस क्षेत्र में है दोस्तों, ये आपको बताना है। हेमिस गोम्पा जो है ना ये कौन से क्षेत्र में है, सिक्किम में, लद्दाख में, ग्वालियर में या फिर नागपुर में है? तो राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, हेमिस दोस्तों ये गोम्पा है ना, ये क्या है, ये एक मठ है। और मठ किसका है, बौद्ध धर्म का मठ है मेरे दोस्तों, ध्यान रखना है आपको, बौद्ध धर्म का मठ है। अच्छा सा क्वेश्चन है, ठीक है। और इसके निर्माण की बात करें तो 1630 में इसका निर्माण हुआ था मेरे दोस्तों। स्टैंग्स रासपा नवांग ग्यात्स को नाम है उसका, ठीक है। स्टैंग्स, देखिए स्टैंगसंग रासपा नवांग ग्यात्स को, ठीक है। तो ये इसके द्वारा निर्माण कराया गया दोस्तों। और ये लद्दाख से लगभग जो है थोड़ा सा दूर है, मतलब कि पैंतालीस किलोमीटर समथिंग। तो ध्यान रखना है कि बी ऑप्शन के साथ जाएगा यहाँ पे आपका राइट आंसर, लद्दाख, हेमिस गोम्पा लद्दाख हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, दुनिया की पहली पारंपरिक ज्ञान डिजिटल लाइब्रेरी किस देश में तैयार की जा रही है, ये आपको बताना है। दुनिया की पहली पारंपरिक ज्ञान डिजिटल लाइब्रेरी, देखिए पारंपरिक ज्ञान डिजिटल लाइब्रेरी पूछा है तो वो है जो आ, और तो कौन कर सकते हैं हम के हमारे अलावा, है ना। तो बिल्कुल जो है भारत हो जाएगा राइट आंसर, ए ऑप्शन के साथ जाएगा right answer. Doctor M Bal Murali Krishna किस क्षेत्र के प्रसिद्ध कलाकार हैं मेरे दोस्तों, ये आपको बताना है। राइट आंसर बता दीजिएगा, फिर आगे बढ़े। डॉक्टर एम बाल मुरली कृष्ण किस क्षेत्र के प्रसिद्ध कलाकार थे? हिंदुस्तानी संगीत के, कर्नाटक संगीत के, ध्रुपद तरीके के, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्यारे दोस्तों यहाँ पे आपको कोई कंफ्यूज होने की आवश्यकता है नहीं, बी ऑप्शन के साथ जाएगा राइट आंसर, कर्नाटक संगीत हो जाएगा, ठीक है ना। और दोस्तों देखिएगा लास्ट तक बने रहना है, हिम्मत नहीं हारनी। अगर क्वेश्चन नहीं आ रहे तो कोई बात नहीं, लेकिन हिम्मत नहीं हारनी आपको, ठीक है ना। और दोस्तों इनका निधन हाल ही में हुआ था 22 नवंबर को, ठीक है, इसीलिए मैंने आपके लिए एक क्वेश्चन किया है। 22 नवंबर 2016 को इनका निधन हुआ था, 2016 को इनका निधन हुआ था।
कर्नाटक संगीत से संबंधित है बाल मुरली कृष्ण, ठीक है ना। बिल्कुल लास्ट तक बने रहिएगा मेरे दोस्तों। 119 नंबर, एक सौ, एक सौ तीस नंबर क्वेश्चन है, ज़्यादा कोई क्वेश्चन नहीं है और वैसे भी अपने 15 मिनट हुए हैं। नृत्य और संगीत की रचना मुद्रा लावणी किस प्रदेश में प्रयोग की जाती है? देखिए नृत्य और संगीत की एक प्रसिद्ध मुद्रा है और ये लावणी जो है ना किस प्रदेश में प्रयोग की जाती है? तो राइट आंसर मध्य प्रदेश होगा, छत्तीसगढ़ होगा, महाराष्ट्र होगा या फिर गोवा होगा। गोवा नहीं होगा, मध्य प्रदेश भी नहीं होगा, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र की बात करें मेरे दोस्तों तो महाराष्ट्र को लॉक करेंगे, सी ऑप्शन के साथ जाएगा राइट आंसर। किसके साथ जाएगा? बोले सर सी ऑप्शन के साथ जाएगा। बिल्कुल अच्छा सा क्वेश्चन था। अगला प्रश्न है, सैंडलवुड निम्नलिखित में से किस लिए प्रयोग किया जाता है? देखिए सैंडलवुड निम्नलिखित में से किसके लिए प्रयोग किया जाता है? कन्नड़ सिनेमा के लिए <clears throat> या फिर जो है तेलुगु सिनेमा के लिए। सैंडलवुड किसके लिए जो है प्रयोग किया जाता है? तमिल सिनेमा के लिए, दक्षिण भारतीय सिनेमा के लिए। तो राइट आंसर होगा कन्नड़ सिनेमा के लिए। किसके लिए? कन्नड़ सिनेमा के लिए। और ये ऑप्शन है आपका ए ऑप्शन में, ठीक है। कौन से ऑप्शन में? A option, Kannada cinema A option के साथ है, तो ए ऑप्शन को ही लॉक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर जो है ना ये भारतीय संस्कृति के क्वेश्चन है और आपको अच्छे से पढ़ना होगा, ठीक है ना। तो बिल्कुल देखिए, पुत्रराज सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? पुत्रराज सम्मान जो है किस क्षेत्र में दिया जाता है? संगीत क्षेत्र में या फिर नृत्य क्षेत्र में या फिर त्रि चित्रकला क्षेत्र में या फिर साहित्य क्षेत्र में? तो राइट आंसर बता दीजिएगा, पुत्रराज सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका संगीत क्षेत्र में दोस्तों, ठीक है ना। तो इसको भी आप सभी लॉक करेंगे, ए ऑप्शन के साथ जाएगा राइट आंसर, पुत्रराज सम्मान संगीत क्षेत्र में दिया जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही है? देखिए यहाँ पर ये आपको बताना है, ये अच्छा क्वेश्चन है। इनमें से देखिए आगा खान पैलेस जो है ये कहाँ पर है? पुणे में है या नहीं आपको देखना है। भारत भवन नाम से एक पैलेस है दोस्तों भोपाल में है या नहीं, और अकाल तख्त के नाम से, अकाल तख्त के नाम से अमृतसर में है या नहीं। तो प्यारे प्यारे दोस्तों राइट आंसर जो जाएगा ना डी ऑप्शन के साथ जाएगा। आगा खान पैलेस पुणे में है, भारत भवन भोपाल में, अकाल तख्त जो है ये अमृतसर में है। तो सभी क्या है, सभी जो तथ्य है वो सही है। बिल्कुल दोस्तों राइट आंसर सबका सही हो जाएगा। यहाँ पर पूछा जा रहा है प्रमुख घरानों के संस्थापक और इनमें से कौन सा मिलान सही है, इनमें से कौन सा मिलान जो कि सही है निकालना होगा आपको। ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, ठीक है। ग्वालियर घराने की बात करें तो नंथन खान सही है क्या? जयपुर घराने की बात करें तो अल्लादिया खान सही है क्या? और आगरा घराने की बात करें तो हाजी इस्लाम सही है क्या? देखिए दोस्तों ये आपको इंडिया लेवल का पूछा जा रहा है क्वेश्चन, तो कोई गलत नहीं है यहाँ पे, सब सही है। डी ऑप्शन के साथ जाएगा राइट आंसर, ठीक है ना। मतलब कि तीनों के तीनों क्या है, सही है मेरे दोस्तों, ध्यान रखना आपको, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 124 में ये पूछा जा रहा है, कैंडी नृत्य जो रामायण के दृश्यों को दर्शाते हुए नृत्य का एक रूप है, निम्नलिखित देशों में से एक राष्ट्रीय नृत्य है, ये किसका राष्ट्रीय नृत्य है? कैंडी नृत्य दोस्तों ये आपको पूछा जा रहा है। कैंडी नृत्य जो है जो रामायण के दृश्यों को दर्शाते हुए एक नृत्य का एक रूप है, क्या है? रामायण के रामायण के दृश्य जो है दर्शाए जाते हैं इसमें, और निम्नलिखित देशों में से किसका एक ये राष्ट्रीय नृत्य है मेरे दोस्तों। कितना शानदार और जानदार क्वेश्चन पूछा जा रहा है। वियतनाम नहीं होगा, थाईलैंड नहीं होगा, कंबोडिया भी नहीं होगा, श्रीलंका हो जाएगा मेरे दोस्तों ए ऑप्शन के साथ। और कंबोडिया दोस्तों ये अंकोर वाट मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। अंकोर वाट जो कि दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर जो कि यहाँ पे बना हुआ है कंबोडिया में, ठीक है, सूर्यवर्मन के द्वारा निर्माण करवाया गया था। चलो साहब नेक्स्ट है 125 और आंसर दे देना है। निम्नलिखित में से कौन से मंदिर में शिव की आराधना नटराज के रूप में की जाती है? वैसे भगवान शिव की जो मुद्रा है वो नटराज जो मुद्रा है वो भगवान शिव की ही है ना, भगवान शिव की ही है नटराज मुद्रा, मतलब कि वो तांडव आ, मतलब तांडव नृत्य की मुद्रा में होते हैं इसमें, है ना। लेकिन यहाँ पर क्या है कि कौन से मंदिर में शिव की आराधना नटराज के रूप में ही की जाती है, वो उनकी मूर्ति भी वहाँ पे नटराज की स्थापित कर रखी है, और मतलब कि राइट आंसर आपको अब बताना है, ठीक है। और मूर्ति भी इनकी नटराज के रूप में और सेवा भी उनकी नटराज के रूप में, पूजा भी नटराज के रूप में की जाती है। मदुरई नहीं होगा दोस्तों, जैसे कि तमिलनाडु है, लेकिन तंजोर भी नहीं होगा और चिदम्बरम हो जाएगा। सी ऑप्शन चिदम्बरम है मेरे दोस्तों, शिव की आराधना नटराज के रूप में होती है और ये आपका तमिलनाडु में स्थित है। कहाँ पर है? तमिलनाडु में, ठीक है। अच्छा अच्छा क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, लॉक कर दीजिएगा। और 126 नंबर क्वेश्चन है, पूछा यह जा रहा है दोस्तों, लास्ट तक बने रहिएगा। 130 क्वेश्चन है। मैं क्लास आपको जिस कंडीशन में दे रहा हूँ, जो सिचुएशन में दे रहा हूँ, आप जो समझना जो समझ रहे हैं ना उनको तो पता है, लेकिन जो भी नए हैं उनसे भी कहना चाहूँगा क्लास को कंप्लीट देखेंगे। मैं जिस सिचुएशन में दे रहा हूँ ना क्लास बहुत मुश्किल है, बट फिर भी आपकी क्लास जो है कंटिन्यू आ रही है, ठीक है। जो रेगुलर जुड़े हैं उन सबको पता है। चलिए, तो संगीत के क्षेत्र में ताना रीरी पुरस्कार किस सरकार द्वारा दिया जाता है? मतलब कि आपको ये देखना है कि ताना ताना रीरी पुरस्कार ये कौन से क्षेत्र में दिया जाता है। तो अच्छा हो गया कि हमारे लिए संगीत क्षेत्र में दिया जाता है, ये तो एक क्वेश्चन में ही बन गया है, ठीक है। तो राजस्थान सरकार तो मेरे दोस्तों है नहीं, क्योंकि अपने कभी पढ़ा नहीं तारा ताना रीरी पुरस्कार, ठीक है। अगर पढ़ा होता 2222 प्रश्नों का संग, संग्रह भंडार चल रहा है उसमें आ ही जाता। मध्य प्रदेश में नहीं होगा, यहाँ पे राइट आंसर होगा गुजरात, है ना। तो गुजरात जो है मेरे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा। और ये जो है ना संगीत के क्षेत्र में तारा और रीरी, ये दोस्तों वैसे बात करें तो दो बहनें थी, ठीक है। गुजरात की वडनगर की जो तारा ताना और रीरी नामक दो बहनें प्रसिद्ध हैं, और इन्होंने गांव देवता से, मतलब कि गांव देवता से इन्होंने गायन शुरू किया था, ठीक है।
और संगीत के लिए जो इस परंपरा को लागू रखने के लिए ही है जो इन्होंने जान तक दे दी थी अपनी। ऐसा कुछ मैटर है दोस्तों, पूरा मुझे याद नहीं है, बट आप ध्यान रखेंगे गुजरात से संबंधित है ये, ठीक है। अगला प्रश्न है बोहाग बिहू मुख्य रूप से, अगर आप देखना चाहें तो एक बार ज़रूर देख लेना, आ, मतलब गूगल पर जो है सर्च करके देख सकते हैं, ठीक है, ताना रीरी नाम से। अभी क्लास को देख लीजिएगा। बोहाग बिहू मुख्य रूप से किस उत्तर पूर्व भारत के प्रदेश का त्यौहार है? बोहाग बिहू जो है मुख्य रूप से किस उत्तर पूर्व भारत के प्रदेश का त्यौहार है? तो मेघालय का है, मिजोरम का है, असम का है या फिर अरुणाचल प्रदेश का है। बोहाग और बिहू, अरे बोहाग का पता नहीं तो बिहू का तो पता है ना मेरे लाडलों, बिल्कुल राइट आंसर जाएगा असम के साथ, है ना। अप्रैल दोस्तों ये जो है ना ये अप्रैल के मध्य में लगभग मनाया जाता है। बोहाग बिहू असम के असम में अप्रैल के आसपास में मनाया जाता है, ठीक है ना। बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। एक सौ अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर देखिएगा। जब तमिलनाडु में पोंगल मनाया जाता है तब उत्तर भारत में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? इससे आसान कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन मैं आपको एक एक हूबहू पेपर में दे चुका हूँ। क्या हूबहू पेपर में दे चुका हूँ मेरे दोस्तों, अब इसका आंसर आपको देना होगा। जब तमिलनाडु में पोंगल मनाया जाता है तब उत्तर भारत में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? होली, दीपावली, मकर संक्रांति या फिर बैसाखी। तो राइट आंसर सी ऑप्शन के साथ जाएगा मकर संक्रांति, ठीक है, सी ऑप्शन हो जाएगा मकर संक्रांति, ठीक है ना। ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, इसको लॉक कर दीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन से स्थान हिंदू श्रद्धालुओं के समकालीन चार धाम है? देखिए मतलब कि जो हिंदू श्रद्धा जो मानते हैं, मतलब जहाँ पर आप कहें तो दोस्तों तीर्थ के लिए जाते हैं, है ना। तो निम्न में से कौन सा स्थान हिंदू श्रद्धालुओं के लिए श्रद्धालुओं के लिए चार धाम है, मतलब कि तीर्थ स्थल है, चारों तीर्थ स्थल है ना, चारों धाम तीर्थ स्थल, तो वो कौन से है? बद्रीनाथ, केदारनाथ, अमरनाथ, वैष्णो देवी नहीं है मेरे दोस्तों, वैष्णो देवी नहीं है तो गलत है। बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री ये भी नहीं होगा मेरे दोस्तों। बद्रीनाथ, केदारनाथ, रामेश्वर पुरी, रामेश्वर पुरी और बद्रीनाथ, केदारनाथ, तो दोस्तों इसमें केदारनाथ नहीं है, ये गलत है। बद्रीनाथ, रामेश्वरम, पुरी और द्वारिका, ठीक है। तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन ये होगा मेरे दोस्तों। यहाँ पर कंफ्यूजन वाला सवाल है ये, हमें आज से याद रखना होगा। बद्रीनाथ, रामेश्वरम, पुरी और द्वारका, ये है ना मेरे दोस्तों, ये भारत के चारों कोनों पर स्थित चार धाम है, ठीक है। इनको चार धाम और तीर्थ स्थल माना जाता है। लास्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे।
वैदिक दर्शन पर लंबी बहस में हार के बाद निम्नलिखित में से कौन आदि शंकराचार्य के शिष्य बन गए थे और बाद में श्रृंगेरी मठ के पहले मुखिया भी बने? आपको इतना सा भी ध्यान रखना है कि आदि शंकराचार्य के शिष्य कौन बने, शिष्य कौन बने और बाद में श्रृंगेरी मठ के पहले मुखिया कौन बने, बस इतना सा आपको याद रखना। क्वेश्चन बहुत सारे बनते हैं इसी क्वेश्चन में, तो हस्त मालक नहीं होगा, तोटकाचार्य भी नहीं होगा, वल्लभाचार्य भी नहीं होगा, मंडन मिश्र हो जाएगा। डी ऑप्शन को अपन लॉक कर लेंगे, ठीक है ना। और दोस्तों बिल्कुल अच्छा सा क्वेश्चन है, ठीक है। ये हो गया आपका 130 नंबर क्वेश्चन, बिल्कुल डी ऑप्शन के साथ जाएगा। और दोस्तों 30 क्वेश्चन अपने कंप्लीट हो गए। कल मैंने आपसे एक प्रश्न किया था, गगन नारंग किस खेल से संबंधित है, यही पूछा था, जबकि गंगा गगन नारंग खेल का काफ़ी भाई बहनों ने गलत बताया था। तो दोस्तों ध्यान रख लेना, जो भी काल कल जिसने भी गलत बताया वे यहाँ से क्लियर कर लेना, वे निशानेबाजी से संबंधित है गगन नारंग, ठीक है। इन्होंने 2012 में मेरे दोस्तों 2012 में कांस्य पदक जीता था। क्या कांस्य पदक जीता था और कहाँ पर? 2012 के ओलंपिक में जीता था। ओलंपिक में, मैं ओलंपिक की ही बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो 2012 के ओलंपिक ने ओलंपिक में इन्होंने निशानेबाजी में कांस्य पदक जीता था, ठीक है। और आज का प्रश्न आपके स्क्रीन पे, भारत में न्यूनतम जनसंख्या वाला, भारत में न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य जो है वो कौन सा है, वो आपको इसका आंसर जो है बाहर आके कमेंट सेक्शन में देना है। इसकी कोई लिस्ट नहीं बनेगी, जितना जो बेस्ट जवाब देगा उनका पिन कर दिया जाएगा जवाब, है ना। बिल्कुल मेरे दोस्तों ज़रूर से ज़रूर जो है इसका जवाब दीजिएगा। जिनको भी पता है सर्वाधिक किस में है, सबसे कम किस में है जनसंख्या, घनत्व कहाँ है, जनसंख्या से बहुत सारे प्रश्न बन जाते हैं, जिनको भी पता हो वो ज़रूर लिखिएगा। उम्मीद करूंगा दोस्तों आप सभी स्वस्थ हैं और इसी प्रकार से आप अपना जो है लाड प्यार आपकी अपनी क्लासेस पे बनाए रखें। और बिल्कुल जो है अगर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल प्रेस दबा दीजिएगा। जो भी भाई बहनें आज की क्लास में लास्ट तक बने रहे हैं ना, तो उनका मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं और उनका हृदय से आभार, क्योंकि लास्ट तक बने रहना इस आवाज़ में बहुत मुश्किल होता है I think, है ना, बट आप लोग बने रहे। आप सभी का आभार, सभी का धन्यवाद। जय हिंद मेरे दोस्तों। और आप सभी की दुआ से स्वस्थ हूँ और स्वस्थ अगर थोड़ा बहुत नहीं हो तो हो जाऊँगा, है ना। चलिए आप सभी का आभार, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।